Hello guys, welcome to the Kaise Kare Tech YouTube channel. Guys, आज की इस video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग अपने Instagram अकाउंट पर photo की video बना करके अपलोड करना चाहते हैं, लेकिन आप लोगों को इस तरीके का कोई option नहीं मिल रहा है। स्टोरी में तो आप लोगों को photo पर Music लगाने का option मिलता है, लेकिन अगर आप लोग जो हैं वो post के रूप में करना चाहते हैं एक photo को video बनाकर, तो आज की इस video में आपको यही सब कुछ सिखाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, video को शुरू करते हैं और जानते हैं। लेकिन उससे पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। गाइस, video को शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से एक और रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चाहें तो मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। Bishal underscore Bhati underscore के नाम से मेरी आईडी है, ये आपके भाई का ही अकाउंट है, आप मुझे जो है पर्सनली फॉलो कर सकते। तो चलिए दोस्तों, video को पूरी तरीके से शुरू करते हैं। दोस्तों, photo से video banane ke liye सबसे पहले आप लोगों को प्ले स्टोर पर जाना है और फिल्मोरा गो के नाम से इस application को डाउनलोड कर लेना है। इस application का डायरेक्ट डाउनलोड लिंक मैं आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। मैंने डाउनलोड कर लिया है। डाउनलोड करने के बाद में सिंपली आप लोगों को इसे ओपन करना है और फिर दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, न्यू प्रोजेक्ट के बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने दोस्तों यहाँ पर जो गैलरी की सारी इमेजेस दिखने लग जाएगी। अभी हम यहाँ पर photo से video banana चाहते हैं, इसलिए आप photo सेक्शन में चले जाइएगा और यहाँ से उन फोटोज़ को सिलेक्ट कर लीजिएगा जिन्हें आप जो है video में बनाना चाहते हैं या फिर उनके ऊपर सॉन्ग अप्लाई करना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पर अपने कुछ फ़ोटोज़ को सिलेक्ट कर लिया और उसके बाद सिंपली आप लोगों को इंपोर्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इंपोर्ट करेंगे दोस्तों तब आप देख पाएंगे कि वो जो आपके चारों फोटोज़ आपने यहाँ पर सिलेक्ट किए थे वो यहाँ पर ऐड हो चुके हैं वन बाय वन, ये आप देख सकते हैं। और ये जो फोटोज़ है दोस्तों वो तीन तीन सेकंड के लिए ऐड हुए हैं। अगर आप लोग इनकी टाइमिंग को अगर बढ़ाना चाहते हैं तो आप सिंपल इस पर जो क्लिक कर दीजिएगा और पीछे यहाँ पर आप लोगों को एक बटन देखने को मिलेगा, आप इसे क्लिक करके जो है अगर ड्रैग करेंगे राइट साइड में तो इससे टाइमिंग जो है इसकी बढ़ती जाएगी। जैसा कि आप अभी यहाँ पर देख सकते हैं कि पहले 3.3 शो कर रहा था लेकिन अब 5.5 पे चला गया है। मैं इसे जितना बढ़ाता जाऊंगा ये उतना बढ़ता भी जाएगा। अब हम photo पर जो है Music लगाना चाहते हैं तो आप लोग सिंपली क्या कीजिएगा कि आप लोगों को जो है बैक करना है। बैक करने के बाद में आपको आ जाना है Music में। अब यहाँ पर आपको जो है my Music में जाना है और यहाँ से आप लोगों को अपने फ़ोन से उस साउंड को सिलेक्ट कर लेना है जिसे आप लोग इस photo पर सेट करना चाहते हैं। मैंने यहाँ पर ऑलरेडी एक सॉन्ग को डाउनलोड किया हुआ है दोस्तों, मैं उसे यहाँ पर ऐड करने वाला हूँ।
ये रहा मेरा साउंड, मैंने सिंपल इस पर क्लिक कर दिया है और आपको फिर जो है प्लस के बटन पर क्लिक कर देना है। तो अब आप देख पाएंगे कि हमारे फ़ोटोज़ भी यहाँ ऐड हो चुके हैं और हमारा जो नीचे हम लोगों ने साउंड सिलेक्ट करा था वो भी यहाँ पर ऐड हो चुका है। अब जो है हम थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं कि किस तरीके से हम जो इसे सेट करना चाहते हैं। जैसे मैं यहाँ पर फ़ोटो की टाइमिंग बढ़ाना चाहता हूँ तो मैं थोड़ी सी और बढ़ा देता हूँ। अब अगर दोस्तों एक फ़ोटो से दूसरे फ़ोटो पर जब जाए और आप लोग यहाँ पर चाहते हैं कि किसी टाइप का कुछ एनिमेशन दिखाई दे, जैसा कि आप लोगों को दूसरी वीडियोस में दिखाई देता है, तो आपको क्या करना है, सिंपली जो है जिस भी फ़ोटो पर आप एनिमेशन लगाना चाहते हैं उस पर क्लिक कर दीजिएगा। और फिर यहाँ पर नीचे आप लोगों को दोस्तों जो है यहाँ पर देख पाएंगे कि आप लोगों को इफेक्ट के नाम से option देखने के लिए मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से उस इफेक्ट को सिलेक्ट कर लेना है जो भी इफेक्ट आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं। तो जैसे कि अगर सपोज कर लीजिए मुझे ये, अब जब मैंने ये इफेक्ट इस पर अप्लाई किया है तो वो जो है मूविंग ऑन हो रहा था। अगर मैं इसकी मूविंग की टाइमिंग को बढ़ाना या घटाना चाहूँ तो यहाँ से कर सकता हूँ। घटाने के लिए लेफ्ट साइड में करना है और बढ़ाने के लिए राइट साइड में करना है। अब साथ ही अगर गाइस आप इसके ऊपर कुछ लिखना भी चाहते हैं तो आप लोगों को टेक्स्ट का बटन दिया हुआ है, आप यहाँ से जो है कुछ भी टाइप कर सकते हैं। अब दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आती है कि हम लोग Instagram के लिए अगर बात करें तो Instagram में एक अलग ही एस्पेक्ट रेशियो चलता है। तो अब उसके लिए क्या कर सकते हैं, तो उसके लिए दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को नीचे दिख रहा होगा option, ये पैनल देख सकते हैं आप लोग, नीचे पैनल देखने के लिए मिल रहा है ट्रिम Music वाला। तो इसमें आप लोगों को जो है वो राइट साइड में जाना है। तो यहाँ पर आप लोगों को कैनवास देखने के लिए मिलेगा, आपको कैनवास पर क्लिक करना है और फिर चले जाना है फॉर्मेट में। फिर यहाँ फॉर्मेट में जाने के बाद में अब आप लोग देख सकते हैं कि Instagram के लिए वन रेशियो वन दिया हुआ है और ये फोर रेशियो फाइव दिया हुआ है। तो आप क्या चाहते हैं, अगर आप लोग सिर्फ एक पोस्ट के रूप में पब्लिश करना चाहते हैं तो स्क्वायर साइज़ में तब ये ठीक है, लेकिन अगर आप, आप लोग जो हैं Instagram की रील्स पर अपलोड करना चाहते हैं फुल साइज़ में तो आप लोग इस option का सिलेक्शन कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर जो है दोस्तों अपने सिर्फ पोस्ट के लिए पब्लिश करना चाहता हूँ तो इसे सिलेक्ट करना है और फिर इसके बाद में सिंपल आप लोगों को एक्सपोर्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप लोग जो है दोस्तों क्वालिटी सिलेक्ट कर लीजिएगा। मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि चार सौ अस्सी पी, फोर हंड्रेड एटी पी दोस्तों जो है वो इनफ रहेगा। और फिर उसके बाद सिंपली आप लोगों को जो है यहाँ पर क्या करना है, एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना है। और कुछ ही सेकेंड्स के अंदर जो है दोस्तों, ज़्यादा सेकेंड नहीं लगेंगे, तीस सेकेंड के अंदर आप लोगों की video जो है हंड्रेड परसेंट एक्सपोर्ट हो जाएगी, I mean save हो जाएगी। सो गाइस अब आप देख सकते हैं कि मेरी video जो है सक्सेसफुली हंड्रेड परसेंट जो है वो एक्सपोर्ट हो चुकी है। सो गाइस इस तरीके से आप लोग बड़ी ही आसानी से फिल्मोरा गो एप्लीकेशन का यूज़ करके photo se video create कर सकते हैं। So okay guys, this is Kaise Kare Tech YouTube channel signing off, bye bye.